जैसे रादी जी आपको स्वागत है मैंने चैनल रंग ग्रूप पे और आज इस वीडियो के तुरू आप जानेंगे कि अगर आपके अथेली के कुछ मुख्य रेखा हैं दो मुख्य हो जाती है यानि कि टू पार्ट में डिवाइट हो जाती है तो उसके क्या फ़ल आपके ज से ही निकली हो यानि कि कोई अलग से इंडिविज्वल लेखा आके इसे दो मुख्य का रूप परदान ना कर रही हो ना ही भागी रेखा आके इसे दो मुख्य की रूप में परदर्सित कर रही हो क्योंकि जब भागी रेखा आके करेगी तो इसनों सिंबल की रूप में जा तो यहां पर अगर आपकी hotline डूपार्ट में रिवाइट होती है तो क्या फायदा होगा सबसे पहले समझ लो कि डूपार्ट में होने से फायदा क्या होता है यह जिस भी रेखा पर होती है उस रेखा के गुन और गुनों को आपके जीवन के अंदर बढ़ाने का कारे करती है जैसे hotline पे है तो यह आपके अंदर जो मनवता के गुन है आपके अंदर जो प्रेम है समर्पन है द्यालूता है त्याग है इन सारी चीजों को बढ़ाने का कारे करेगा इसके साथ ही जिस ग्रह छेत्र के पास दो मुखी अवस्था में पहुंचेगा उस ग्रह छेत्र से सम को बढ़ाने का यह कारे करता है आर्थिक क्रियाओं में आपको सनलिप्त करता है यानि कि फिनांसिल एक्टिविटीज की तरफ आपका जुकाओं काफी बढ़ जाता है और उन्हीं चीजों में आप अपने जीवन को जोग देते हैं हर एक तरीके से कहां से कुछ आर्थिक किलाब हो जाए इन चीजों में पड़े रहते हैं इसके अलावा गुठ ग्यान जो होता है उसकी तरफ भी काफी जुकाओं होता है तांत्रिक गतिवितिया वगरा जैसी जो चीजे होती है उसकी तरफ कई दफे इनके साथ चीजे अगर एमांट बहतर इस्तिति में नहों त चीजे जो होती है इन 91 ज्वाले होते है अपने परिवार की बहतरी के लिए अपनी समाज की बहतरी के अपनी इमेज के लिए IS द्याप करने होते बड़े-पद को सुसोवित करते हैं अच्छी मधूर भासा बोलना इन्हें पसंद होता है, धार्मिक गत्यविदियों की तरब जुकाओ भरपेट होता है, पुजा पार्ट परगरा, जिसमें धर्म से जुर्य हैं, उसमें काफी कुछ अपना योगदान देते हैं, अपनी इमेज के परती सबसे ज्यादा सजग र परवल होगा, उसका परवल होगा, उसका परवाव जिवन में दिखाई देगा, जो कमजोर होगा, उसका कम असर दिखाई देगा, यह बस विसेस रूप से इस लाइन की बात हो रही है, इसके अच्छे और बुरी चीजों के विसे में, अब हम बात करेंगे मस्तिस्क रेखा कि अगर मस्तिस्क रेखा आपकी दो मुखी हो जाती है, तो क्या परवाव पड़ेगा, देखो इसमें भी ध्यान देना कि यह कहां पर हो रही है, सुरिक के परवस्चेतर के नीचे दो मुखी हो रही है, या मंगल के छेतर में आके दो मुखी हो रही है, क्योंकि सुरिक के छेतर में आके होगी, तो ऐसे वेक्ती काफी जोसीले होंगे, बात बात पर जोस पर आने वाले होंगे, सबने बुनने वाले होंगे, काम करने में कही न कहीं पीछे राज आने वाले होंगे, जोस के साथ किसी भी कार में आगे कि तरह पढ़ेंगे, लेकिन बहुत जल्दी बैक फुट पे आ जाएंगे और इन्हें पता चल जाएगा कि यह मुझसे ना हो पाएगा, ठीक है, तो जो पैसों को लेकर और परिभारिक तनाहों को लेकर हमेशा चैंता excel होता है, और दूर की सोचते भ margin की सोचने में हमीशा लगे रहने वाले होते हैं, हलाकि आर्थिक स्थित को अपने काफी संभाल के आगे की दर्फ लेते हुए 7 लेकिन सुरु के इस इस शेतर में अगर इस द देर से उमर से प्राप्त होती है और इस कारण एक तनाव की स्थिति और केरियर में एक रुकावट और रोध की तरह चीजें इनके समक्ष आती होती है तो उसके करण कई वारे फस जाते हैं लेकिन एक वार अगर कहीं सेटल हो गए तो फिर हस्ते कहलते हैं अपने जिंदिकी इस चेतर में दो मुखी होगी ठीक है कुछ खास परिस्तितियों में क्या होगा खास महान वाओ के हाथों में शुक्र के इस चेतर में जाके दो मुखी हो जाएगी कुछ और महान लोग होंगे तो उनके क्या होगी कि ए चंदर के चेतर में आके दो मुखी हो जाएगी अब तीनों का प्रवाव अलग अलग पड़ेगा जीवन के जो जीवन सकती है उसके गुनों का विकास हो रहा है यहां पे लेकिन जो गरह छेत्र हैं उनका प्रवाव दिखेगा सुक्र की तरफ होगा तो विचारों में एक अलगी प्रकार का उनमाद होगा विचारों में चीजों को अपने मुल्यों के अपने समर्पन अपने आर्थिक परिस्थितियों को अपनी चला-चल संपती के परती इन सारी चीजों के परती वेक्ती का जुखान होगा इसके अलावा एक कटर विचार विक्ति के अंदर पनपता है और अपनी चीजों से पिछे अटने वाले लोग नहीं होते इनके अंदर जो विचार होते हैं वही होंगे आप अपने असर फोर लो लेकिन ये अपनी mentality बदलने वाले नहीं होते अब एक केतु के छेतर में होगा तो ऐसे लोगों को दुनिया से कोई खास मतलब नहीं होगा ठीक है इनकी अपनी दुनिया अच्छी कासी चलती रहे तो सब सही है सारे चीजों में दुनिया की जो भी चीज़ें समय थोरी बहुत इनकी क्या उसे बोलते हो कि सही हो उन चीजों में होगा stupid ons घ्य शीवन को बहुत ही सही तरीके से आगे बढ़ाने में लेकिं यही पे अगर चंद्रक चर्था में आकर दो उसह को जाता है तो ऐसे लोग बोड़े प्यारे हो जाते हैं कुछ необход अपने जीवन में ही लोगः kis मत प्रभाव किस तरीक में एक छोड़ी से स्टोरी सुनाता हूँ ऐसे लोग के बाले में ए लोग के आयने कि एक साहब की तरह ऐसे होते हैं जो कि घर में बैठे हैं और बाहर से इन्होंने आवास सुने कि भाया पांसो लगाओ जीवन पर बैठके खाओ पांसो लगाओ जीवन पर बैठके खाओ इनके कान बिल्कुल कर बाहर जाके देखते हैं तो क्या देखते हैं कि एकदम पतली सी महीं सी स्माइली होटो पे चरपाई लेके फेरी वाला खा रहा है अब लो प्रगई कलेजे में ठंटक करवाली बेज़ेती पंसो लगा लियो जिंदिगी बर बैठके क्या लेटके खाते रही हो अब सुचो मन म अरे क्या हुआ है यारी यारे शपने देखने लगे तो ऐसी परिष्थितिां इनके अंतर बहुत आ जाती हैं जिसके खरण के बाद धोखा आ ज़ाते हैं ठीक है तो ऐसी चीजों से इन्हें बचना चाहिए ठीक है नहीं तो ऐसी इर्मानों के पानी फिरते रहते हैं तो फ सारे ऐसे वीडियोज हैं यूट्यूब पेजिसमें मैंने देखा कि इसे लेकर बहुत सारी भ्रांतिया फैलाई गई है तो उसके लिए बताना आवस्यक था ठीक है तो चलो मिलते हैं फिर और हाँ सुनो सुनो कुछ ऐसे लोग जो कि अब तक देख पा रहे हों कैसे भी करके और उनके मन में ऐसे उत्कंठा जाक गई हो कि हमें भी अपनी हाथ स्तरेखा दिखवानी चाहिए तो देख लो ऐसा है कि यह पेट सर्विस है और डिस्क्रिप्शन में वाट्सप निम्बर है तो वहाँ पर आगर आप जाते हो तो वाट्सप पर दू-3 चीजे कभी मत करना हाई हेलो लिखके मत छोड़ना क्योंकि यहां पे नापकी कोई गल्फरेंड है ना वाइफरेंड है जो कि आपको रिप्लाई करेगा ठीक है और सिधा पूछना प्रोसीजर क्या है आपको बताई जाएगी अच्छा लगे एकसेट करना नहीं लेगे तो वेलकम आपका आप पिर आगे बढ़ जाए ठीक है उसका कोई इसु नहीं लेकिन हाई लोग करके और सिधा पाम बेज देना वगरा कर देना तो मतलब थोरा भी संकोछे मेनी होगा आपको तुरंत बलोक कर दिया जाता है और आगे भी कर दिया जाता रहेगा तो चलते हैं फिर ठीक है मिलते है जैसे रहते